हेलो बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग class12 के chemistry के विलयन चैप्टर के तहत molarity के बारे में पढ़ेंगे, अर्थात मोलरता किसे कहते हैं इसके बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं डेफिनेशन की, आखिर में मोलरता की परिभाषा क्या है। तो एक लीटर विलयन में घुले हुए विलेय के मोलों की संख्या को उस विलयन की मोलरता कहते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि बोला क्या जा रहा है। तो कहा जा रहा है कि एक लीटर के विलयन में उपस्थित मोलों की संख्या को। ठीक है, तो अगर आपके पास में एक लीटर का कोई विलयन है तो उस एक लीटर के विलयन में मोलों की कितनी संख्या उपस्थित है उसी से रिलेटेड है आपका ये molarity अर्थात मोलरता। तो एक लाइन की सिंपल सी परिभाषा हो जाएगी कि एक लीटर के विलयन में घुले हुए विलेय के मोलों की संख्या को उस विलयन की मोलरता कहते हैं। यानी कि एक लीटर के विलयन में विलेय के मोलों की संख्या को क्या बोला जाएगा, उस विलयन की मोलरता कहा जाएगा। ठीक है, और अगर हम बात करें दूसरे शब्दों में, तो दूसरे शब्दों में मोलरता के बारे में ऐसे भी एक्सप्लेन किया जा सकता है कि जो आपकी मोलरता होती है उसके बारे में आपको अगर लिखना है तो फिर ऐसे लिखा जा सकता है, मोलरता किसी घोल की सांद्रता है। ठीक है, मोलरता क्या है, किसी घोल की सांद्रता है जिसे प्रति लीटर घोल में विलेय के मोल में व्यक्त किया जा सकता है। यानी कि मोलरता क्या है, तो मोलरता किसी घोल की एक प्रकार से क्या है, सांद्रता, जिसे प्रति लीटर घोल में विलेय के मोल में व्यक्त किया जाता है। ठीक है, तो जो ऊपर अभी परिभाषा लिखी थी उसी को इनडायरेक्ट रूप से भी यहाँ पर बताया गया है, बाकी मेन समरी और मेन मोटो सेम है। ठीक है, आमतौर पर मोलरता विलेय के द्रव्यमान और विलयन के आयतन के बीच संबंध को व्यक्त करती है और इसे कैपिटल एम से प्रदर्शित किया जाता है। अभी इसी से रिलेटेड आपका डेफिनेशन भी था कि आखिर में मोलरता का रिलेशन किससे है, तो मोलरता का रिलेशन है आपका विलेय के द्रव्यमान से और विलयन के आयतन से। ठीक है, अब इसके बाद में हम लोग बात करते हैं मोलरता के सूत्र की। तो आखिर में मोलरता का सूत्र क्या बन जाएगा, तो मोलरता का सूत्र हो जाएगा आपका एम बराबर विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या अपान विलयन का आयतन, वो भी लीटर में। ठीक है, तो विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या बट्टे क्या हो जाएगा, विलयन का आयतन लीटर में। और मोलरता का जो मात्रक होता है बच्चों वो होता है मोल प्रति लीटर। ठीक है, तो आप मोलरता का मात्रक मोल प्रति लीटर इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप शॉर्ट में चाहें तो मोलरता के लिए आप मोलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर अगर सूत्र बनाया जाए तो ऐसे सूत्र हो जाएगा m बराबर विलेय के मोलों की संख्या n बट्टे v, और v को किस में लेना है, लीटर में। और n क्या है, तो n है पदार्थ के मोलों की संख्या, तो पदार्थ के मोलों की संख्या n बराबर आप ऑलरेडी जानते हैं कि होता है पदार्थ का भार बट्टे पदार्थ का अणुभार, यानी कि n बराबर W बाई एम। तो सूत्र आपका बन जाएगा W बट्टे एम इंटू वी, और ये आपको वी लेना है लीटर में। तो इस तरीके से मोलरता का फार्मूला बन जाएगा डब्लू बटे एम इंटू वी, और वी आपका लीटर में लिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मोलरता आपकी निकाली जा सकती है। और मोलरता, मोललता, मोललता के साथ साथ आपका नॉर्मलता, मोल प्रभाज, ये सारी विलयन की सांद्रता ज्ञात करने की रासायनिक विधियां हैं और इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि अगर आपका कोई विलयन है तो उसमें यही आपको पता करना है कि आखिर में इसमें कितना विलय मिला है, विलय पदार्थ आपका कितना मिलाया गया है, तो उससे फिर आप उस विलयन की सांद्रता ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर विलयन की सांद्रता ज्ञात करने की एक विधि है जो कि मोलरता के पदों में उस विलयन की सांद्रता को ज्ञात करने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है, ठीक है। तो आप मोलरता के लिए सूत्र ये इस्तेमाल कर सकते हैं, W upon M into V. तो डब्लू क्या हो जाएगा, विलेय का भार हो जाएगा जो कि ग्राम में लेना है। एम क्या हो जाएगा, विलेय का अणुभार हो जाएगा, वी हो जाएगा विलयन का आयतन, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी भी विलयन की सांद्रता को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे मोलरता से संबंधित जो न्यूमेरिकल्स होते हैं उनको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। और आज के वीडियो में बस इतना ही। बच्चों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.